क्या करूं मैं, मेरी शुद्धा तो शांती नहीं हो रही है, कुछ तो खाना होगा, पर क्या खाऊं? रहसोई में जाकर देखता हूँ, वहाँ अवश्य कुछ मिल जाएगा, कहाँ ढूंडू, यहाँ देखू, यहाँ भी कुछ नहीं है, इसमें भी कुछ नहीं है, यह भी रिक्त है, अरे, यह सब तो रिक्त है, अब मारूती क्या खाएगा? इन में कुछ तो होगा, इसलिए उपर बांद के रखे हुए हैं, क्या करूं, यहाँ तो कुछ भी नहीं है, अरे, यह तो शक्रा है, और यह तो कच्ची दाल है, और यह कच्चे चावल, अब मैं इन्हें कैसे पकाऊँ? कच्चे ही खा लेता हूँ, शुदा ही तो शान्त करनी है, अरे, यह तो समाप्त हो गए, अब मारूती क्या खाएगा? नारायन, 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 प्रणाम देवर्शी, आप, और यह सेब, आप यह सेब मारूती के लिए लाए हैं? हाँ, मारूती, यह सारे सेब, मैं तुम्हारे लिए ही लाया हूँ. नारायन, नारायन, लो? नारायन, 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 प्रणाम देवर्शी, ये सेब तो बड़े रसीले और स्वादेश्ट थे मारूती को और चाहिए किन्तु मेरे पास जितने सेब थे मैंने आपको दे दिये अब और फन नहीं है मेरे पास किन्तु मारूती की भूग तो अभी तक शांत हुई ही नहीं है और इसी कारण मा बहुत दुखी है मा का दुख तूर करने के लिए मारूती को अपनी शुदा कुशांत करना ही होगा ये तो बड़ी ही विकट समस्या है मेरे फल तो समाप्त हो चुके है किन्तु मैं तुमें एक ऐसा फल दिखा सकता हूँ जो विशाल तो है ही तुमारी शुदा को भी शांत कर देगा किन्तु किन्तु क्या देवर्शी किन्तु वो फल तुमें स्वैम तोड़ना पड़ेगा उसे स्वैम प्रयास करके पाना पड़ेगा प्रयास करना पड़ेगा करोगे अवश्य शीग्र दिखाये देवर्शी मारूती अवश्य प्रयास करेगा आओ मैं दिखाता हूँ वो देख रहे हो ना वो महा फल आकाश फल अच्छा ये है आकाश फल कितना बड़ा है दिखाये दिया ना वो है आकाश फल इस महा फल को खाने से तुमारा उदर भर जाएगा और तुमारी शुदा भी शान्द हो जाएगी सत्य कह रहे हैं आप सत्य तो कह रहा हूँ किन तू पुना है ये किन्तू और कितने किन्तू देवर्शी किन्तू बहुत दूर है वो आकाश फल शुन्ने की डाल पर लटका है युग सहिस्त्र योजन दूर तो क्या हुआ यदि अटूट इच्छा लगन और अदम्य साहस के साथ किसी भी लक्षे को पाने के लिए बढ़ा जाए तो वो लक्षे है अवश्य ही प्राप्त हो जाता है पर ध्यान रहे उस तक पहुंचने के मार्ग में अनेक बादाएं आएंगी परन्तु तुम्हें काग्र होकर अपने लक्षे तक पहुंचना है अपनी भूग मितानी है तो चाहे कितनी भी दूर हो वो आकाश फल मित्रो मारुती को अब तक खेलने के लिए आ जाना चाहिए था हाँ कल अनप्राशन में उसने कहा था सभी प्राता यही मिलेंगे कुछ पी कहो किन्तु है अद्बुधी है हमारा मित्र मारुती किन्तु कल कितना खाया था हाँ मारुती हाँ मारुती मारुती कहा जा रहे मारुती मैं आकाश फल खाने जा रहा हूँ हम् आकाश फल पर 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 अकाश पल यह कौन सा फल है ना जाने कहा चला गया पता नहीं पलक जपते ही ओजल हो गया हम् इश्वरी जाने वो किस फल की बात कर रहा था आकाश आकाश अग्पूरी प्राव वाल अग्पूरी कर दो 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 प्रणाम राजप्रोहट जी कल्यान भवा राजन वैसे तो सूरे ग्रहन के समय में की जाने वाली पूजा, हवन और दान के विशे में आपको सब कुछ ग्यात है और महारानी जी भी धर्म कर्म के कारे से पूर्णतया परिचित है फिर भी मैं अपता पुरोही धर्म निभाते हुए ये आपको बताना चाहता हूँ कि आज सूरे ग्रहन है जिसका सूतक काल कुछी समय में आरंभ हो जाएगा सूतक काल से ग्रहन के मोक्ष काल तक भोजन नहीं करना चाहिए क्योंकि इस काल में खाद्य सामगरी दूशित हो जाती है आप उचित कह रहे हैं हमने पहले से ही सबको सोचित कर दिया है ग्रहन के समय में की जाने वाली पूजा और हवन से सूरे को राहू से मिलने वाली पीड़ा अल्प हो जाती है इससे सूरेदेव प्रसन्न होकर सुख, सम्रिधी और आयू में पृद्धी करते है इसलिए ग्रहन के समय में यग्य और दान का विशेश महत्व है आप जैसा कहेंगे, हम वैसा ही करेंगे प्रोहिजी आपका तुलादान होगा अर्थात आपके भार के समान भार का द्रव्य जनता में दान किया जाएगा तथा हर बार की भाती, वस्त्रदान एवं गउदान भी करना होगा अब अश्य राजपुरोहिजी, ऐसा ही होगा एक राज़ा के लिए प्रजा सेवा भी, प्रभु सेवा के समान भी होते है राजपुरोहिजी, हमने सारी व्यवस्था कर दी है ये सब तो व्यवस्थेत रूप से हो जाएगा इन तो मारुति का क्या करो, सोकर उठते ही उसे भोग लगेगी भोजन उसे दे नहीं सकती, अकनी भोग के समक्ष वो छोटा सा बालक सूर्य ग्रहन के बारे में क्या समझेगा आज तो वो जितना सोएगा उतना ही अच्छा है झालक से हो जाएगा